आगे बढ़ते हैं। बाल्यकाल से ही तलद सहाब को संगीद से बहुत प्यार था। बहुत कम उम्रों में उन्होंने शास्त्रियसक का भ्यास किया। गालिप की गजलों का भ्यास किया। उनके पिताजी मंजुर सहाब चाहते थे। तलद पहले अपनी पढ़ाई पूरी करे और फिर अपना पुष्टनी कामकास आगे बढ़ाए। उनकी एलेट्रिकल चीजवस्तु बेजनी की एक दुकान थी। अतहर अनमन भाव से तलज सहाब ने अली मुस्लिम विश्व विद्धावले में माइक्रोबाले जी की पढ़ाई शुरिकी। मगर उनका मन हमेशा सूर खोशते रहता। उनकी एक चाची जी थी महाल का बेगम। उन्होंने उन्हें संगीत सीखने के लिए प्रेरित किया। और फिर रुजान संगीत की और बढ़ते हुए तलज सहाब को उनके पताजी ने यानि मन्जूर सहाब ने मैरिस कॉलेज में भरती होने की अनुमती दे दी। और फिर भारत में एक सुनहरी आवाज गुन जुठी तलज सहाब की अपनी कहो कुछ मेरी सुनो। यहांगीत सी रामचंदर जी ने इसे संगीत बध्ध कीया है। सी रामचंदर जी के बारे में और एक बात कहना चाहूंगी कि वे अञ्ञा सहिब और सितर कर्रा ये दो नाम circuits दिया करते थे पारशवगायन किया करते थे तो अगर आप आपने ये दो नाम कहीं सुने हैं मि कहां कुछ मेरी सुनू क्या दिल का लगाना भूल गए क्या भूल गए रोने की आदत ऐसी पड़ी पसने का तराना भूल गए हां भूल गए माली आते बीत गए फिर चांद निराथे आई है दिल में नहीं उचिया मेरे हम की घटाये चाई है हमके घटाये चाई है दिल के वाले याद करो क्या बृत निवाना भूल गए क्या भूल गए अपनी कहां कुछ मेरी सुनू क्या दिल का लगाना भूल गए क्या भूल गए बूला हुआ है राह मुसाफिर पिछला हुआ है मन्जिल से किछड़ा हुआ है मन्जिल से खोए मुए रस्ते का पता तू बूछ लो खुद अपने दिल से चलते चलते तितना ठते मन्जिल का ठीका ना भूल गए हा भूल गए नि कहो कुछ मेरी सुनो क्या दिल का लगाना भूल गए क्या भूल गए नजदिक पढ़ो नजदिक पढ़ो के मौसम नहीं फिर आदेता नहीं मौसम नहीं फिर आदेता नजदिक शमा के जाने से क्या हाल हुआ परवाने का क्या हाल हुआ परवाने का निचनी का फसाना याद रहा जलनी का फसाना भूल गए क्या भूल गए अपनी कहो कुछ मेरी सुनो क्या दिल का लगाना भूल गए क्या भूल गए क्या हुआ